Paytm payments bank user ध्यान दें, आज के बाद नहीं चलेंगी ये सर्विस, जाने डिटेल। कंपनी की प्रमुख service Paytm payments bank limited PPBL की कई सेवाएं आज से बंद की जा रही हैं। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने बीते महीने ही पेटीएम पेमेंट्स बैंक को उसकी तमाम सेवाओं को बंद करने के लिए कहा था। अब पेमेंट्स बैंक के ग्राहक अपने अकाउंट में पैसे जमा नहीं कर पाएंगे। हालांकि पैसे निकालने और ट्रांसफर करने की सुविधा मिलती रहेगी। आज के बाद पेमेंट्स बैंक अकाउंट में salary credit, direct benefit transfer या सब्सिडी उपलब्ध नहीं होगी, लेकिन पार्टनर बैंक से रिफंड, कैशबैक और स्वीपिंग की सुविधा जारी रहेगी। आज से बंद हो जाएंगी ये सेवाएं। पेटीएम पेमेंट्स बैंक के ग्राहक अब अपने अकाउंट्स में पैसे जमा नहीं कर सकते हैं, लेकिन पैसे निकाले या ट्रांसफर किए जा सकते हैं। पेटीएम पेमेंट्स बैंक खातों में अब से सैलरी क्रेडिट नहीं होगी, सब्सिडी भी नहीं आएगी। पेटीएम पेमेंट्स बैंक यूजर्स अब अपने वॉलेट को टॉपअप नहीं कर पाएंगे। पेटीएम वॉलेट से फंड ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। हालांकि बिलों के पेमेंट के लिए वॉलेट में मौजूद पैसों को इस्तेमाल किया जा सकता है। पेटीएम बैंक द्वारा जारी किए गए एफएएस टैग को रिचार्ज नहीं कराया जा सकेगा। पेटीएम पेमेंट्स बैंक से एनसीएमसी कार्ड को रिचार्ज नहीं कराया जा सकेगा। अब यूजर अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक अकाउंट्स में यूपीआई या एम्स के जरिए फंड ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। पेटीएम ऐप करता रहेगा काम। पेटीएम ऐप पहले की तरह ही काम करता रहेगा। अगर आपका पेटीएम पेमेंट्स बैंक अकाउंट नहीं है तो आपको पेटीएम इस्तेमाल करने में कोई रुकावट नहीं आएगी। पेटीएम ऐप पर यूपीआई सेवाएं इस्तेमाल की जाती रहेंगी।